हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है सीज़न टू के एपिसोड फाइव में। आज मैं बात करने वाला हूँ बिज़नेस को ग्रो करने से रिलेटेड कि आप अपने बिज़नेस में कैसे ग्रोथ लेके आएंगे, कैसे बिज़नेस को ऑटोमेशन की हेल्प से ग्रोथ लेके आएंगे। यानी कि आज हम बात करेंगे कि आप अपने बिज़नेस को ऑटोमेट कैसे करेंगे। सर ऑटोमेट का मतलब कि ऑटोमेटिक अपने आप ही मतलब सारा काम हो जाएगा। बिल्कुल सही। आज हम बात करेंगे कि सारा बिजनेस का आपका पूरा प्रोसेस ऑटोमेटिक कैसे चलेगा। सोचिए, आप मुझे बताइए कि अगर आपके बिजनेस का सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक हो जाए और आ, आपका ये बर्डन जो है कितना कम हो जाएगा। क्या आप इस चीज़ से प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि आपको ही बिज़नेस में पूरे दिन बैठा रहना पड़ता है, आप ही सारा काम देखते हैं, कितनी सेल होगी है कितनी नहीं होगी है, किस टाइम पे कौन सी मीटिंग है, कहाँ जाना है, फाइनेंस का हिसाब किताब, किसके कितना डेटर पड़ा है, किसका बैलेंस है, क्या आज भी पर्चियों पे आप सारा हिसाब किताब लिखते हैं। अगर ये सारी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताने वाला हूँ इसके। देखिए, हम समझते हैं पहले Business Automation एक्चुअल में क्या है, इसका मतलब क्या है Business Automation का। देखिए, बिजनेस का ऑटोमेशन मतलब है कि एक बिजनेस जो आप कर रहे हैं, ऑटोमेट यानी कि उसको ऑटोमेट करना। अब बिजनेस में किन किन चीज़ों को आप ऑटोमेट कर सकते हैं, देखो स्टार्टिंग से चढ़ते हैं। परचेज, आप परचेज को भी ऑटोमेट कर सकते हैं। सर परचेज को कैसे ऑटोमेट करेंगे? इसका मतलब ये है कि जब आपको मटेरियल परचेज करना होता है, कभी-कभी क्या होता है कि आपको कुछ स्टॉक ख़त्म होने वाला है, जब ख़त्म हो जाता है तब हमको पता चलता है कि यार ऑर्डर करना था, अरे भाई तूने फ़ोन नहीं किया उसको ऑर्डर करने के लिए, और वो मार्क जो स्टॉक टाइम पे आना होता है आ नहीं पाता है। इसीलिए एक सॉफ्टवेयर की हेल्प से आप उसके अंदर एक मिनिमम रिक्वायरमेंट डाल देते हैं कि यार जब मेरा ऑर्डर दस क्वांटिटी पर चले जाए, स्टॉक अगर मेरा दस से कम आ जाए तो ऑटोमेटिक ऑर्डर प्लेस हो जाना चाहिए जहाँ से मेटल स्टॉक का आना है, या एक रिमाइंडर जनरेट हो जाना चाहिए कि स्टॉक मेरा दस से कम चला गया है, नेक्स्ट ऑर्डर परचेज करने का टाइम आ गया है। इससे क्या होगा, कभी भी आपको शॉर्टेज नहीं रहेगी स्टॉक की, चाहे सेल्स हो, आप सेल्स के अंदर रिपोर्ट जनरेट करने के लिए उसको भी ऑटोमेट कर सकते हैं। और क्या ऑटोमेट कर सकते हैं, आप अपने फाइनेंस को, अपनी टीम को जो आपकी वहाँ काम कर रही है उसको भी ऑटोमेट कर सकते हैं। देखिए सारी चीज़ें पॉसिबल है टेक्नोलॉजी की हेल्प से। टेक्नोलॉजी की हेल्प से आप सब कुछ ऑटोमेट कर सकते हैं, अपना बहुत सारा टाइम बचा सकते हैं, अपना जो काम है उस काम को करने की जो स्पीड है उसको बहुत ज़्यादा फास्ट कर सकते हैं, उसकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने स्टाफ की एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर सकते हैं। मान लीजिए आपका स्टाफ दिन में आठ घंटे काम करता है, दस घंटे काम करता है, लेकिन आपने अगर उसके प्रॉपर ट्रैक, प्रॉपर रिपोर्ट्स अगर बना रखे हैं, हर दिन की ट्रैकिंग जो भी काम हुआ उसका, तो आप यकीन मानिएगा जो काम वो आठ घंटे में करता है वही काम छः घंटे में भी ख़त्म हो जाएगा, या हो सकता है कि वही काम पाँच घंटे में भी ख़त्म हो जाए। ये पावर है बिजनेस ऑटोमेशन की।
अब बात होती है कि सर बिज़नेस को ऑटोमेट करेंगे कैसे, एग्जैक्टली ये सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। देखो ये सॉफ्टवेयर डिफरेंट डिफरेंट सीआरएम होते हैं, आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, जोयो है, टैली है, मार्ग ईआरपी है, ये, या आप कस्टमाइज़ भी करा सकते हैं इन सॉफ्टवेयर को। बहुत महंगे नहीं आते हैं, बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे बिज़नेस को ऑटोमेट करने के लिए। लेकिन कुछ टूल ऐसे जो बिल्कुल फ्री टूल्स होते हैं जिनको आप यूज़ करके अपनी बहुत सारे टाइम को बचा सकते हैं, जैसे कि गूगल कैलेंडर। अब गूगल कैलेंडर में क्या होता है कि आप अपनी सारा शेड्यूल, नेक्स्ट फाइव डेज़ का पूरा शेड्यूल, क्या काम करना है, कब करना है, किसके साथ मीटिंग है, पूरा गूगल कैलेंडर में लिख के रख लेंगे। अगले पाँच दिन का, सात दिन का पूरा शेड्यूल। उससे क्या होगा कि आपको याद नहीं करना पड़ेगा कि यार मेरे को वहाँ मीटिंग में जाना था, वो मीटिंग मेरी निकल गई, याद नहीं रहा, मैं लेट पहुँच गया। जो आपका गूगल कैलेंडर है वो आपको ऑटोमेटिकली खुद ही आपको रिमाइंड करा देगा आधे घंटे पहले, जो भी आप टाइम डालोगे कि आपकी सात बजे मीटिंग है, छः बजे उस क्लाइंट के साथ मीटिंग है, अच्छा वहाँ से पेमेंट लेके आनी थी। क्योंकि ये सेम प्रैक्टिस मैं भी यूज़ करता हूँ अपने बिजनेस के अंदर कि किस टाइम किससे क्या फॉलोअप लेना है, कैसे काम करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल है, आप इसको ज़रूर अपने बिजनेस में यूज़ कीजिएगा। इसके बाद मान लीजिए कि अपने बिज़नेस को ऑटोमेट करना है तो उसके लिए आपको अपने डाटा को भी मैनेज करना सीखना पड़ेगा। जो भी आपके पास डाटा है, डाटा को भी मैनेज करना सीखना पड़ेगा, अपने पूरे बिजनेस को भी ऑर्गेनाइज करना सीखना पड़ेगा आपको। और उसके साथ में आपको आ, जो आ, आपकी जो टीम है, सबऑर्डिनेट है, जो काम कर रहे हैं, उन सब लोगों को वो सारे सॉफ्टवेयर टूल टेक्निक्स के हेल्प से आपको जोड़ना पड़ेगा, ताकि वो सारे लोग आपके बिजनेस में इस तरह से इंटीग्रेट हो जाए कि हर एक का काम दूसरे के ऊपर डिपेंड हो जाए। डिपेंड का मतलब कि वो क्रॉस चेक कर सके एक दूसरे के काम को, कि मैंने कोई काम किया लेकिन वो दूसरे बंदे से इस तरह से कनेक्टेड है कि मैंने कोई गलती की तो दूसरे को उस गलती का पता चल जाए। That is the power of business automation, कि आपस में सब चीज़ें क्रॉस चेक हो जाएगी तो एक एक बंदा बच नहीं सकता किसी गलती से। तो ये भी बहुत सारी चीज़ें आप Business Automation में कर सकते हैं। इसका एक पूरा का पूरा डिटेल्ड में एक कोर्स बनाया है आ, हमारी कंपनी बड़ा बिजनेस प्राइवेट लिमिटेड ने कि how to automate your business, कि बिज़नेस को ऑटोमेट करके आप अपना कितना समय बचा सकते हैं, Business Automation करने के क्या स्टेप्स हैं, क्या प्रोसीजर्स हैं, डाटा को कैसे आप मेंटेन करेंगे, गूगल कैलेंडर को आप कैसे यूज़ करेंगे, आपकी जो फाइनेंस है, फाइनेंस को आप कैसे ऑटोमेट करेंगे। उसके बाद में है कि आप अपने जो डॉक्यूमेंटेशन सिस्टम है आपका, डॉक्यूमेंटेशन मैनेजमेंट सिस्टम, उसको कैसे आप मैनेज करेंगे, आप अपने बिजनेस के फ्लो चार्ट को कैसे बनाएंगे, मैपिंग को कैसे ऑटोमेट करेंगे, सेल्स को कैसे ऑटोमेट करेंगे, ये सारी चीज़ें, ये सारे टूल टेक्निक्स इस how to automate your business में आपको सिखाया गया है इस कोर्स के अंदर। अगर आप बहुत डिटेल्ड में समझना चाहते हैं तो इस कोर्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई है, कुछ आइडियाज़ बताए हैं, गूगल कैलेंडर बताया है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर के नाम बताए हैं, आप उन सॉफ्टवेयर की मदद से भी अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। अगर आप डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो इस कोर्स को ज़रूर आप एनरोल कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नंबर दिया अपनी टीम के, आप उनसे ज़रूर बात करना, वो आपको बहुत डिटेल में सब कुछ समझा देंगे। और आजकल तो ये एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप का जो कोर्स है उसके साथ में ये पूरा डिटेल्ड कोर्स आपको बिल्कुल फ्री मिलता है। तो डेफिनेटली आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर पसंद आई हो तो, और कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि आपके बिजनेस की क्या प्रॉब्लम है, आपको क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं अपने बिजनेस में, सो that कि हम आपको उसमें भी हेल्प कर सकें। जो आप कमेंट्स हमें लिख के देंगे हम उनको पढ़ेंगे और डेफिनेटली आपको सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करेंगे आपके बिजनेस की प्रॉब्लम का। धन्यवाद।